Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है वैल्यू ऑफ मनी के ऊपर, और आप इसको इम्पोर्टेंस ऑफ मनी के रूप में भी लिख सकते हैं और आपको एग्जाम में ही लिखने के लिए बहुत बार आता है। इसमें जितने भी सेंटेंस हम देखने वाले हैं मोस्टली वो हमको प्रेजेंट टेंस के मिलेंगे और कुछ मॉडल्स का यूज़ भी इसके अंदर हुआ है। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Money is an essential need to survive in the world. Money यानी कि पैसा, रुपया, धन, आप कुछ भी बोल सकते हैं। इज मीन्स है, एंड मीन्स एक, एसेंशियल यानी कि आवश्यक, नीड यानी कि आवश्यकता, ठीक है। टू सर्वाइव, सर्वाइव का मतलब क्या होता है? सर्वाइव का मतलब होता है जीवन जीने के लिए या फिर जीवित रहने के लिए, ठीक है। इन द वर्ल्ड, संसार में या दुनिया में। तो सेंटेंस को हम सिंपली कैसे रीड करेंगे कि दुनिया में जीवित रहने के लिए धन आवश्यक आवश्यकता है, ठीक है। तो दुनिया में या संसार में जीवित रहने के लिए धन एक आवश्यक आवश्यकता है, सिंपली इस तरीके से। इन टुडेज वर्ल्ड, आज की दुनिया में या आज के संसार में, दोनों ही आप बोल सकते हैं, almost everything is possible with money. Almost यानी कि लगभग, एवरीथिंग यानी कि सब कुछ, लगभग सब कुछ, इज मीन्स है पॉसिबल यानी कि संभव है, विद मनी पैसे से, रुपए से या धन से आजकल, आजकल की दुनिया में लगभग सब कुछ संभव है। मोर ओवर, इसके अलावा या इसके बावजूद, बहुत सारी वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ मैं ये, you can fulfil any of your dreams by spending money. You can fulfil, can क्या होता है? कैन हमारा मॉडल होता है, इसका मतलब होता है एक तरीके से आपकी इसको फ्यूचर में आप इसको यूज़ करते हैं, क्योंकि आप कर सकते हैं, आप कर नहीं रहे, आप ऐसा कर सकते हैं। यू कैन फुलफिल यानी कि आप पूरा कर सकते हैं, एनी ऑफ योर ड्रीम्स, आपके कोई भी सपना है आप उसे पूरा कर सकते हैं बाय स्पेंडिंग मनी, रुपया, धन या पैसा खर्च करके आप अपना कोई भी सपना पूरा कर सकते हैं। एज ए रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, people work hard to earn it. People work hard to earn it. People यानी कि लोग, वर्क हार्ड कठिन मेहनत, कड़ी मेहनत करते हैं, टू अर्न इट, अर्न यानी कि कमाने के लिए, इट मतलब इसे, इसे कमाने के लिए लोग कड़ी मेहनत करते हैं। आवर पेरेंट्स, हमारे माता पिता, work hard to fulfil our dreams. Work hard यानी कि कड़ी मेहनत करते हैं, टू फुलफिल यानी कि पूरा करने के लिए, आवर ड्रीम्स हमारे सपनों को पूरा करने के लिए हमारे माता पिता कड़ी मेहनत करते हैं, क्योंकि हमारा सिंपल का प्रेजेंट टेंस है, इसीलिए हमने करते हैं वर्ड यूज़ करा है। फर्दर मोर, इसके बावजूद, इसके अलावा, वेरियस बिजनेसमैन, वेरियस यानी कि कई या विभिन्न, बिजनेसमैन यानी कि व्यवसायी व्यक्ति जो होते हैं वो, entrepreneur have startup business to earn profit. इसके अलावा या इसके बावजूद वेरियस यानी कि विभिन्न बिजनेसमैन जो होते हैं वो और उद्यमी लोग जो होते हैं वो हैव स्टार्टअप, वो स्टार्टअप शुरू करते हैं। स्टार्टअप यानी कि किसी भी नए बिजनेस को अपने आप से चालू करना, ठीक है स्टार्टअप यानी कि चालू करते हैं, नए बिजनेसेस को वो चालू करते हैं टू अर्न प्रॉफिट अर्न यानी कि कमाने के लिए प्रॉफिट यानी कि मुनाफा जो भी उन्हें होता है, जो भी फ़ायदा उन्हें होता है, जो भी लाभ उन्हें होता है, ठीक है? प्रॉफिट का मतलब हम बहुत सारे वर्ड के लिए यूज़ करते हैं। प्रॉफिट यानी कि मुनाफा, लाभ या फ़ायदा, उसे कमाने के लिए बहुत सारे उद्यमी और व्यवसायी लोग नया अपना व्यवसाय चालू करते हैं। They have made use to their skills they have made वो उपयोग करते हैं, ठीक है? They have made use वो उपयोग करते हैं ऑफ their skills वो अपनी कौशलता का उपयोग करते हैं एंड इंटेलिजेंस एंड और इंटेलिजेंस यानी कि अपनी बुद्धि का, वो अपनी बुद्धि और कौशलता का उपयोग करते हैं in getting an upper hand in earning in getting यानी कि पाने में गेट मतलब क्या होता है? पाना, होना, बनना, बहुत सारे वर्ड्स के लिए हम गेट का यूज़ करते हैं। यहाँ पर हम कर रहे हैं पाने के लिए। An upper hand in earning upper hand का मतलब क्या होता है? मजबूत स्थिति पाने के लिए। इन अर्निंग यानी कि उनकी कमाई में मजबूत स्थिति पाने के लिए वो अपनी कौशलता का और बुद्धि का उपयोग करते हैं। ऑल्सो साथ ही द एम्प्लॉय सेक्टर जो कर्मचारी सेक्टर होता है, जो कर्मचारी क्षेत्र होता है वर्क्स यानी कि वो कार्य करता है डे एंड नाइट दिन और रात वो कार्य करता है to complete their task given to them to complete यानी कि पूरा करने के लिए their task task यानी कि उनके जो भी कार्य उनको जो दिए गए होते हैं गिवन यानी कि दिए गए होते हैं टू देम उन्हें जो कार्य दिए गए होते हैं उन्हें पूरा करने के लिए जो कर्मचारी क्षेत्र होता है वो दिन और रात कड़ी मेहनत करता है। सिंपल बट स्टिल फिर भी या अभी भी <coughs> सॉरी फिर भी there are many people who take shortcut to success and get involve in corruption there are many people फिर भी या अभी भी अभी भी बहुत से लोग हैं who take shortcuts हो यानी कि जो टेक यानी कि लेते हैं शॉर्टकट्स यानी कि जो छोटा रास्ता लेते हैं to success and get involve to success यानी कि सफलता के लिए जो छोटा रास्ता लेते हैं एंड और गेट इन्वॉल्व और वो शामिल हो जाते हैं इन करप्शन और वो भ्रष्टाचार में शामिल हो जाते हैं। अभी भी कुछ लोग हैं जो सफलता को पाने के लिए छोटा रास्ता लेते हैं और वो भ्रष्टाचार में शामिल हो जाते हैं। Simply black money is the money that people earn with corruption black money यानी कि काला धन, वो धन है, वो पैसा है जिसे लोग करप्शन के साथ कमाते हैं या करप्शन से कमाते हैं। विद का मतलब साथ भी होता है, से भी होता है और भी बहुत सारे वर्ड के लिए हम, हिंदी के वर्ड के लिए हम विद का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम कहते हैं से, करप्शन से काला धन जिसे लोग कमाते हैं। फॉर योर इंफॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए corruption involves the misuse of the power of high posts for your information आपकी जानकारी के लिए करप्शन यानी कि भ्रष्टाचार इन्वॉल्व्स यानी कि शामिल है या शामिल होता है, दोनों ही वर्ड आप बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे इन्वॉल्व के साथ में एस का भी यूज हुआ है, ठीक है? इन्वॉल्व यानी कि शामिल होता है या शामिल है the misuse of the power of high post high post यानी कि उच्च पद पर जो लोग बैठे हुए होते हैं, उनकी शक्ति का मिसयूज यानी कि गलत तरीके से उपयोग करके जो चीज़ें होती हैं उसमें वो करप्शन जो है वो शामिल है। फॉर इंस्टेंस, फॉर इंस्टेंस यानी कि उदाहरण के लिए, मिसयूज यानी कि गलत इस्तेमाल करना किसी भी चीज़ का। तो जो उच्च पद पर जो लोग बैठे होते हैं वो अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल करते हैं और उसी में करप्शन जो है शामिल होता है, उसी से करप्शन बढ़ता है, उसी से करप्शन होता है। फॉर इंस्टेंस उदाहरण के लिए, अब देखिए हम क्या करते हैं, हम नॉर्मली बोलते हैं फॉर एग्जाम्पल, हमेशा यही वर्ड हम यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यानी कि उदाहरण के लिए ये चीज़ ऐसा हुआ, उदाहरण के लिए आप ये कर सकते हैं, बट आप अपनी वोकेबलरी को चेंज कीजिए। अब आप बोलिए for instance it involves taking bribes, यह इन्वॉल्व होता है, ये शामिल होता है टेकिंग ब्राइब्स यानी कि ब्राइब यानी कि रिश्वत लेने में, एक्स्ट्रा मनी, एक्स्ट्रा मनी यानी कि अधिक पैसा लेने में। कोई भी लोग हैं, जैसे किसी भी बैंक में आप जाते हैं, किसी भी सरकारी विभाग के अंदर आप जाते हैं, वहाँ पे लोग रिश्वत मांगते हैं कि मैं आप, आपका ये वाला काम कराना है, आप मुझे कुछ पैसे दीजिए, मैं आपका काम फटाफट से कर दूंगा, या एक्स्ट्रा मनी चार्ज करते हैं, वो ज़्यादा पैसे लेते हैं फॉर फ्री सर्विसेज। जहाँ पर भी जो भी सरकारी विभाग होते हैं जहाँ पे फ्री सर्विसेज होती हैं, यानी कि फ्री सेवा जहाँ पर दी जाती है, मुफ्त सेवा जहाँ पर दी जाती है, वहाँ पर वो अधिक पैसा या फिर रिश्वत लोगों से मांगते हैं, वही करप्शन होता है etcetera. Corruption is the main cause of the lack of proper growth of the country. Corruption यानी कि जो भी हमारा भ्रष्टाचार है, इज द मेन कॉज, वो हमारा प्रमुख कारण है ऑफ द लैक यानी कि कमी का, ऑफ प्रॉपर ग्रोथ, प्रॉपर यानी कि उचित जो ग्रोथ होती है, जो विकास होता है ऑफ द कंट्री, देश की उचित ग्रोथ का यानी कि उचित जो विकास है उसमें कमी का कारण क्या है, मुख्य कारण उसका करप्शन है। I hope ये जो टॉपिक है आपको पसंद आया होगा। सिंपल सा था बट आपको एग्जाम्स में ये बहुत बहुत बार लिखने के लिए आता है। इंपॉर्टेंस ऑफ मनी या फिर value of money, value of money for students, इस तरीके के टॉपिक से लिखने के लिए आते हैं, या why money is important for us, इस तरीके से भी बहुत सारे टॉपिक्स आपको लिखने के लिए आते हैं जिनसे आप अपनी, अ, एसे को और पैराग्राफ को इजीली सिंपली लिख सकते हैं। आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है, इजी है, सेंटेंस ज़रूर बनाइएगा क्योंकि प्रैक्टिस आप ही करेंगे तभी आप सीखेंगे, नहीं तो आपको चीज़ें नहीं समझ पाएंगी। फर्स्ट वर्ड है हमारा एसेंशियल यानी कि आवश्यक चीज़, कोई भी आवश्यक चीज़ जिसकी हमें ज़रूरत है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इंस्टेंस यानी कि उदाहरण। एंड थर्ड वर्ड है हमारा, ये वर्ड नहीं हमारी फ्रेजल वर्ब है, अपर हैंड यानी कि मजबूत स्थिति, कि किसी की भी ये मजबूत स्थिति। आज के थ्री वर्ड हैं हमारे डिक्टेशन के। फर्स्ट वर्ड है बिजनेस, बिजनेस फर्स्ट वर्ड है डिक्टेशन का, ये भी आपको डिक्टेशन वर्ड जो है ये भी कमेंट बॉक्स के अंदर ही लिखने हैं। सेकेंड वर्ड है entrepreneur, entrepreneur and third word है मिसयूज। तीनों ही वर्ड सिंपल हैं। एंटरप्रेन्योर की स्पेलिंग आप थोड़ा सा गलत लिख सकते हैं बट फिर भी कोशिश करेंगे तो आपको आ ही जाएगी। ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और कोई टॉपिक आप चाहते हैं जो मैं आपके साथ में शेयर करूँ आप वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.